दोस्तों आज मैं पल्सर बाइक के digital meter को रिपेयर करूंगा। ये बाइक का जो मीटर है बिल्कुल डेड कंडीशन में है। इसको कैसे रिपेयर किया जाएगा पूरा प्रोसेस बताऊंगा। सबसे पहले सारे स्क्रूज के खोल लेता हूँ। तो यहाँ पर सारे स्क्रूज के खुल चुके हैं और यहाँ पर हम इसको ओपन करते हैं। इसके बाद भी दो तीन स्क्रू और मिल जाते हैं जिन्हें हमने ओपन करना होता है, तब जाके इसके सर्किट को हम एक्सेस कर सकते हैं। इसकी नीडल खोलनी है, आसानी से खुल जाती है। यहाँ पर भी दो तीन स्क्रू मिलते हैं, इनको भी स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से हमने खोल लेना है। तो यहाँ पर ये स्क्रू में काफ़ी जंग वगैरह लगा हुआ है, तो ध्यान से खोलना है। अगर ज़्यादा जंग हो तो स्क्रू को बहुत ही ध्यान से खोलना, वरना टूट के इसी में फंस सकते हैं, तो ध्यान रखना। वाटर डैमेज मीटर जब अगर आप कर रहे हैं तो वाटर डैमेज मीटर में एक बात का ख्याल रखना कि अगर सर्किट पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है तो उसको रिपेयर करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। अगर हल्का फुल्का है तो आप आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। तो ये रहा मीटर का सर्किट और यहाँ पर आ, देखते हैं कुछ फिजिकली देखते हैं पहले कुछ फॉल्ट नज़र आता है कि नहीं। वैसे देखने में तो बिल्कुल फ्रेश लग रहा है। अब इसको हम डिटेल से चेक करेंगे। चलिए यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर देखिए, ध्यान दीजिए, बहुत सारा यहाँ पर देखिए कार्बन वगैरह लगा हुआ है, देख सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले तो मैं इसकी वोल्टेज चेक करूँगा, कहाँ कहाँ पर कितनी वोल्टेज मिलनी चाहिए सब चेक करनी है, तब जाके पता चल पाएगा भाई फॉल्ट कहाँ से है। ठीक है, तो यहाँ पर इस कनेक्टर को लगा लिया। अगर आपकी इसकी वायरिंग सीखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में एक लिंक दे दूंगा, इसकी पूरी वायरिंग आपको पता चल जाएगी कि ऑन टेबल टेस्टिंग कैसे करी जाती है। ठीक है, तो आप इसकी वायरिंग एक बार अच्छी तरीके से उस वीडियो में सीख लेना। अब यहाँ पर आ, कोई ऐसी वगैरह हीट तो नहीं हो रही है। बाकी आ, ये ऑन क्यों नहीं हो रहा है एक बार इसको हम चेक करेंगे इसके सारे फॉल्ट को। और बाकी आप देख सकते हैं इसमें आ, इसकी जो हेडलाइट की इंडिकेटर है वो और साइड इंडिकेटर जल रहा है, बाकी डिस्प्ले में कुछ भी नहीं आ रहा है। अब हम इसकी वोल्टेज को चेक करेंगे, कौन सी वायर में कितनी वोल्टेज मिलती है और कौन सी वायर में यहाँ पर हमें चेक करना है, ये आप ध्यान से देख लेना। फिर भी दूसरी वीडियो एक बार दे दूंगा, वो भी आप देख लेना। ठीक है, यहाँ पर अगर आप देख रहे होंगे दूसरे नंबर पे एक आपको ब्राउन कलर की वायर मिल रही होगी और ब्राउन कलर की जो वायर है वो आ, आपकी पावर की यानी कि बारह वोल्ट की होती है और वो जो वायर का पॉइंट है ये इस कैपेसिटर के इस पॉइंट से कनेक्ट होता है। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले ट्वेल्व वोल्ट चेक करनी है कि यहाँ पर आ रही कि नहीं। ठीक है, तो इस तरीके से चेक करें। ब्लैक प्रोब को आप ग्राउंड पे रख लें या फिर यहाँ पर भी आप रख सकते हैं, ये पूरा ग्राउंड का ही पॉइंट है। ठीक है, इधर पे रख लें और रेड प्रोब को कैपेसिटर के उस तरफ आपने रख लेना है। तो यहाँ पर देखिए बारह वोल्ट प्रॉपरली यहाँ पर मिल रहा है, इसका मतलब यहाँ पर जो ब्राउन कलर की वायर है उसकी जो कनेक्टिविटी है बिल्कुल सही है। अब अगली वायर की हमने चेक करना है, तो अगले वायर में बारह वोल्ट जो मिलती है वो वाइट कलर की वायर पे मिलती है। वाइट कलर की वायर देखिए ये वाली है, क्लियर वाइट है, इसमें कोई भी निशान वगैरह नहीं है। और जो वाइट है यहाँ से होते हुए वो जो ट्रैक है इस ट्रांजिस्टर के इस पॉइंट पे मिलता है। ठीक है, इस पॉइंट पे यहाँ से ये घूमते हुए ट्रैक इस पॉइंट पे मिलता है। तो चलिए चेक करते हैं यहाँ पर बारह वोल्ट उस ट्रांजिस्टर के इस पॉइंट में आ रही या फिर नहीं।
तो यहाँ पर वही ग्राउंड करते हैं और यहाँ पर देखते हैं, देखिए यहाँ पर बारह वोल्ट आ रही है और इसको हम ट्रांजिस्टर के दूसरे पॉइंट पे चेक करेंगे। यहाँ पर चेक करते हैं पहले, यहाँ पर यार वोल्टेज ड्रॉप हो रही है इस पिन के यहाँ पर, और ट्रांजिस्टर के यहाँ पर एक वोल्ट आ रही है। यहाँ पर बारह वोल्ट मिलनी चाहिए थी बट एक वोल्ट आ रही है। तो यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ है जिसकी वजह से यहाँ पर प्रॉपर बारह वोल्ट नहीं मिल पा रही है। चलिए एक बार मैं डायरेक्ट वहाँ पर बारह वोल्ट दे के देखता हूँ, ठीक है। ये चिमटी की हेल्प से वहीं पर मैं डायरेक्ट बारह वोल्ट दे के देखूँगा। अगर वहाँ पर बारह वोल्ट दे के मीटर ऑन हो गया तो समझ लीजिए जिसका ये मीटर है उसकी किस्मत सही है भाई, मीटर चल जाएगा। अगर अगर नहीं चल पाया तो फिर बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि यहीं पर जो है बारह वोल्ट दे के एक उम्मीद रहती है कि आपका मीटर ऑन हो सकता है। और ज़्यादातर मीटर में लगभग लगभग इसमें बहुत ज़्यादा फॉल्ट आता है, क्योंकि इसमें हमेशा बारह वोल्ट रहती है, ठीक है। वाओ, ये मीटर यहाँ पर बारह वोल्ट देखिए ऑन हो चुका है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर तक हमने किसी भी तरीके से जंपरिंग करनी है और हमारा मीटर यहाँ पर चालू हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, कस्टमर की किस्मत सही है भाई, मीटर यहाँ पर बन सकता है। और यहाँ पर ये जो पिन यहाँ पर लगी हुई थी वो आ, हल्का सा आ, हिलाने पर टूट गई है, तो फाइनली उस पिन पे भी सबसे बड़ा फॉल्ट निकल के आ रहा है। और यहाँ पर तक कोई भी कंटिन्यूटी नहीं आ रही, इसका मतलब बीच में भी कहीं ना कहीं फॉल्ट है। तो यहाँ पर तक ठीक है और वहाँ से वहाँ तक फिर जंपर दे देना है। सबसे पहले तो यहाँ पर मैं एक पिन को यहाँ पर रिप्लेस करके एक जंपर इस तरीके से दे दूंगा। देखिए यहाँ पर जंपर मैंने दे दिया है और इस पिन को रिप्लेस कर लिया है। देखिए आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखिएगा। तो जंपर क्या करना है, वाइट कलर की वायर के पॉइंट से जंपर डायरेक्ट आपने वहाँ तक ट्रांजिस्टर तक दे देना है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से हो जाएगा। अगर आप लोग को पिन चेंज करना नहीं आता है तो उसका एक वीडियो और दे दूंगा कमेंट बॉक्स में, उसको आप देख लेना। सभी वीडियोस मेरी डिटेल से बन चुकी हैं, इसलिए यहाँ पर हर चीज़ को डिटेल से बताकर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। और फिलहाल मैं ये दुकान पे काम कर रहा हूँ, कस्टमर साथ में बैठा रहता है या फिर सामने रहता है, तो डिटेल से समझा पाना मुश्किल हो जाता है। फिर भी आपको समझा देता हूँ कि कहाँ से कहाँ तक आपने वोल्टेज चेक करनी है, क्या करना है, सब कुछ यहाँ पर बता देता हूँ ताकि आप लोगों को एक बेसिक बेसिक तौर पे पता चल जाए। यहाँ पर सभी लाइटें चेक करवा देता हूँ। ये बैकलाइट है और यहाँ पर सभी लाइटें चेक कर लेते हैं। हाँ, ये हेडलाइट और साइड इंडिकेटर का है, ये भी बिल्कुल ओके है। न्यूट्रल का चेक करते हैं, न्यूट्रल का चेक करते हैं, न्यूट्रल भी ओके है, सारी लाइटें ओके हैं, किलोमीटर प्रॉपर वर्क कर रहा है, सब कुछ बिल्कुल सही है। अगर आप इसकी वायरिंग डिटेल से सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाके उस वीडियो को देख के पूरा सीख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई या फिर ये सॉल्यूशन पसंद आए तो भाई लाइक करके शेयर कर लेना और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है, उसमें सारे आप बाइक रिपेयरिंग के माफ़ करना, बाइक के मीटर की रिपेयरिंग सीख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर लेना और thank you.